नमस्कार, मैं dr ankur gupta regularcrisis dot com की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूँ। इस समय हम कोविड पेंडेमिक के बीच में हैं और आशा करते हैं कि आप सभी जो ये सेशन देख रहे हैं वो सभी स्वस्थ होंगे। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो है how to manage snake bites. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक को बनाने में हमें डॉक्टर शिल्पा सक्सेना, डॉक्टर राजेश गिदाम, डॉक्टर सुमित सिन्हा और डॉक्टर गरिमा सिन्हा ने काफ़ी इनपुट्स दिए हैं। उन सभी को regularcrisis की तरफ से काफ़ी धन्यवाद। आज का सेशन हम हिंदी में रिकॉर्ड इसलिए कर रहे हैं ताकि जो रूरल एरियाज़ में जो हमारे फ्रेंड्स हैं, जो फैमिली मेम्बर्स जो snake bite विक्टिम को सबसे पहले अटेंड करते हैं, या जो पैरामेडिक है, या जो नर्सिंग स्टाफ है, या डॉक्टर्स हैं, उन तक हमारा मैसेज क्लियर पहुँचे ताकि उनकी फर्स्ट एड में, उनके मैनेजमेंट में ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो पाए। आज का सेशन जो टॉपिक हमने चुना है उसके दो कारण हैं। एक तो डॉक्टर राजेश मुकाती ने हमें जब हमारे सल्फाज पॉइजनिंग वाले वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमसे रिक्वेस्ट करी थी snake bite के ऊपर वीडियो बनाने की। दूसरा, रेनी सीज़न है, snake bite केसेस आ रहे हैं हमारे पास, तो हमने सोचा कि एक snake bite के ऊपर एक सेशन बनाया जाए। इस टॉपिक को बनाने में आज हमने जो रेफरेंसेस लिए हैं वो W H O, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India and up to date के लिए है, ताकि आप तक लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। Snake bite का पूरा मैनेजमेंट समझने से पहले थोड़ा सा आइडिया हम एपिडेमियोलॉजी, स्नेक की स्पीशीज़ और उसके वेनम के बारे में भी समझेंगे, उसके सिंड्रोम के बारे में भी समझेंगे, ताकि हम मैनेजमेंट पार्ट हम काफ़ी ईजिली कर पाएँ। तो एपिडेमियोलॉजी पॉइंट से तकरीबन 2000 स्पीशीज़ हैं वर्ल्ड में स्नेक्स की, जिसमें से 300 स्पीशीज़ भारत में मिलती हैं। उनमें से भी सिर्फ 52 वेनमस है। तो हर snake bite पॉइजनस नहीं होता, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तकरीबन india में 4 लाख केसेस पर ईयर आते हैं, जिसमें से six thousand, sixty thousand deaths per year होती हैं। इसमें ये इंपॉर्टेंट है कि 60,000 डेथ्स snake bite के कारण नहीं हो रही हैं। 60,000 डेथ्स इसलिए हो रही हैं कि जो पेशेंट है वो टाइमली फर्स्ट एड नहीं मिल पा रही उसको, या वो ऐसे सेंटर पे नहीं पहुंच पा रहा जहाँ पे कि स्नेक वेनम अवेलेबल है या उसका प्रॉपर मैनेजमेंट हो पा रहा है। That's why first aid अगर पेशेंट को मिल जाए तो काफ़ी डेथ्स हम प्रिवेंट कर सकते हैं। मेल टू फीमेल रेशियो में ऑब्वियस रीजंस के कारण मेल्स में ज़्यादा होता है, ट्वाइस है, क्योंकि वो उनकी वर्किंग जो फार्म्स में है या मूवमेंट घर के बाहर ज़्यादा है, दैट्स वाई। और 50 टू 70% जो बाइट्स जो कि वेनमस स्नेक्स की भी होती हैं, जो पॉइजनस स्नेक्स हैं, उनकी भी ड्राई बाइट्स होती हैं, यानी कि पॉइजनस स्नेक ने भी आपको बाइट किया है तो ज़रूरी नहीं है कि उसके पॉइजन का असर बॉडी पे हो। तो ये पहली चीज़ है, बहुत क्लियरली हम पेशेंट को समझाएंगे कि कोई भी snake bite ऐसा नहीं है कि पॉइजनस ही हो और लाइफ थ्रेटनिंग ही हो और उससे डेथ होने की पॉसिबिलिटी हो। 70% जो है नॉन पॉइजनस और ड्राई बाइट्स होती हैं। snake bites के पैटर्न में दो तरह के पैटर्न हम देखते हैं। एक, एक जो पैटर्न होता है कि आप काम कर रहे हैं या फार्मर्स काम कर रहे हैं या, अ, कुछ गार्डनिंग कर रहे हैं और अनइंटेंशनली वो किसी सांप पे, स्नेक के ऊपर पैर रख देते हैं या उनका हाथ चले जाता है और वो अपने रिफ्लेक्स में आपको काटता है, जो यूजली वाइपर एंड कोबरा होते हैं। और दूसरा पैटर्न होता है नॉक्टर्नल बाइट, सुबह बच्चा उठा या अडल्ट उठा या फीमेल उठी और उसे नोजिया वोमिटिंग हो रहा है, उल्टी ऐसा लग रहा है, एब्डोमिनल पेन हो रहा है, या फिर वो पैरालिसिस है जैसा हाथ पैर मूव नहीं कर पा रहे हैं और कोई हिस्ट्री भी नहीं मिल रही है कि है ना इसको कहीं काटा होगा, तो यूजली ये क्रेट्स होते हैं। ये दो पैटर्न डिफरेंट इसलिए हैं कि इन दोनों पैटर्न से आप समझ सकते हैं कि कौन सी स्पीशीज़ ने काटा होगा और उसका मैनेजमेंट डिफर हो जाता है। That's why जब भी आप हिस्ट्री लें तो ये पैटर्न ज़रूर पूछें। जब एक कोबरा, वाइपर और क्रेट की बात हुई तो हम ज़रा समझें कि कितनी जो स्पीशीज़ 52 हैं किन फैमिलीज़ में बिलोंग करती हैं भारत में। तो बेसिकली तीन फैमिलीज़ को बिलोंग करती हैं, इलापिडी, वाइपरिडी और हाइड्रोफाइडी। इनमें इलापिडी में कोबरा एंड क्रेट आता है, वाइपराइडी में वाइपर्स आते हैं सारे, pit viper, Russell viper, and Hydrophiidae में सी snakes आते हैं। सी snakes इसलिए इंपॉर्टेंट हैं कि यूजली जो anti snake venom हमारे पास अवेलेबल है india में, उसमें सी स्नेक वेनम के लिए asv शायद पूरी तरह से नहीं मिल पाता है, कमी मिल पाता है। यूजली कोबरा एक फैंसी टर्म है, फिल्मों में काफ़ी यूज़ होता है ये कोबरा से थ्रेट होता है, but krait and Russell viper ज़्यादा टॉक्सिक हैं कोबरा से, ये आपको पता होना चाहिए। डायग्नोसिस कैसे करेंगे snake bite के? यूजली दो फैंग मार्क हमको ढूंढने चाहिए उसमें। क्लासिकली दो पंचर वूंड जो कि 8 एम एम या 4 एम एम तक के डिफरेंस पे सेपरेटेड हैं, डिपेंड करता है वो कौन सी स्पीशीज़ इन्वॉल्व है, ये अपने को यूजली मिल जाते हैं। बट नहीं भी मिले तो ऐसा नहीं है कि बाइट नहीं किया है, बट कई बार दो के अलावा कई बार सिंगल एक ही बाइट मार्क मिलता है कि सिंग साइड स्वाइप के कारण एक ही बाइट उसने एक ही बाइट रह गया, तो ऐसा नहीं है कि इस सिंगल बाइट को आप नेग्लेक्ट करेंगे कि snake bite नहीं है। कई बार मल्टीपल बाइट्स भी होते हैं। स्नेक अगर भूखा है या ज़्यादा डरा हुआ है या उसे भागने की जगह नहीं मिल पा रही, तो कई बार numerous puncture fang, fang marks ही मिल सकते हैं। तो single, double, multiple snake bite कैसे भी प्रेजेंट कर सकता है। ये इंपॉर्टेंट क्यों है रिकॉग्नाइज करना कि snake bite है कि नहीं है, क्योंकि अगर 6 आवर वेट टाइम जैसे कि हम सेप्सिस में देखते हैं, वैसे ही सिक्स आवर वेट टाइम अगर जैसे जैसे टाइम निकलता जाता है वैसे वैसे पॉइजन का अब्जॉर्प्शन ब्लड वेसल्स मसल्स के थ्रू होना चालू होता है और ये हाई फर्टिलिटी में कन्वर्ट हो जाता है। उसको पेशेंट को बचाने के चांसेस कम होने लगते हैं। इसलिए हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट है, फैंग मार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंटली आप डायग्नोज करें कि ये snake bite से हम डील कर रहे हैं। मॉर्बिडिटी एंड मॉर्टेलिटी फैक्टर्स किन पे डिपेंड करता है, मतलब कि, कि snake bite के बाद प्रोग्नोसिस कौन कौन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। एज, एज या तो बच्चे या एडल्ट्स, इनमें snake bites का इफेक्ट ज़्यादा आता है। क्यों बच्चों में क्यों आएगा ज़्यादा? क्योंकि बच्चों में वेनम तो उतनी गई है लेकिन उनका बॉडी साइज के कंपैरिजन में वो वेनम सरफेस एरिया के हिसाब से ज़्यादा है। एल्डरली में प्रॉब्लम इसलिए होती है क्योंकि उनके पास कोमॉर्बिड कंडीशंस बहुत सारी होती हैं। दूसरा, फर्स्ट एड कितनी जल्दी दिया गया, कैसा दिया गया, इस पर ही बहुत कुछ डिपेंड करता है। दैट्स वाई आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। जो फैक्टर्स कंट्रीब्यूट नहीं करते हैं, साइज ऑफ द स्नेक, बड़ा था, छोटा था, मोटा था, पतला था, इससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता था। हाँ, स्पीशीज से ज़रूर फर्क पड़ सकता है। टाइम ऑफ बाइट, दिन और रात में जो snake bites होते हैं उससे मैनेजमेंट डिफर करता है, बट उससे सीवियरिटी डिपेंड, डिपेंड नहीं करती। सो, ये फैक्टर्स आपके दिमाग में होने चाहिए। अब अगर आप स्नेक वेनम स्नेक के पास आए ही क्यों, अगर ये समझ पाएंगे तो ज़्यादा अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। स्नेक के पास सामने से कोई भी उसका प्रे आता है या कोई उसको थ्रेट लगता है तो वो जो पॉइजन इंजेक्ट करता है वो दो काम करता है। प्राइमरली उसका पर्पस रहता है कि इमोबिलाइज कर दे सामने वाले को, प्रे या थ्रेट को अगर वो इमोबिलाइज कर देगा तो उसकी प्रोटेक्शन हो जाती है। दूसरा, अगर वो उसे खाना चाहता है या उसका प्रे है तो उसका डाइजेशन में भी हेल्प करेगा। दैट्स वाई इमोबिलाइज करने पे न्यूरोटॉक्सिक इफेक्ट आता है और डाइजेस्टिव प्रॉपर्टीज़ के कारण tissue necrosis, muscle necrosis, coagulation derangements, ये सारे फैक्टर्स निकल के आते हैं। तो स्नेक वेनम बेसिकली ये दो काम करता है। उन्हीं बेसिस पे, इन्हीं दो प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पे जब भी कोई snake bite होती है तो हम उसे चार सिंड्रोम में डिवाइड कर सकते हैं। प्रोग्रेसिव वीकनेस जो न्यूरो पैरालिटिक या न्यूरोटॉक्सिक टाइप की होती है, ब्लीडिंग, सब तरह से ऊजिंग और ब्लीडिंग होने लगी, मसल इंजरी और प्रोग्रेसिव पेनफुल स्वेलिंग। इन चारों पैटर्न ऐसा नहीं है कि एक पेशेंट में एक ही जैसा मिलेगा, चारों ओवरलैप कर सकते हैं, they can overlap with each other. और इस पैटर्न के बेसिस पे भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन सा स्नेक है। तो ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एल्गोरिदम बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके दूसरी स्लाइड में एक और एल्गोरिदम है, ये दो आप समझ लें तो मैक्सिमम पार्ट जो है आपका snake bite आइडेंटिफिकेशन और मैनेजमेंट क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ से देखें सबसे पहले कि सस्पेक्टेड snake bite, हमें लगा कि ये पेशेंट को snake bite है। अगर आपको कोई भी उसमें बाइट मार्क नहीं मिल रहा है, कहीं भी हिस्ट्री भी नहीं मिल रही है, सुबह एकदम पेशेंट आ गया कि उसको सीवियर एब्डोमिनल पेन हो रहा है, कोई न्यूरोपैरालिटिक साइंस है, कोई लोकल साइन नहीं मिल रहे हैं, तो ये क्रेट है।
क्रेट यूजुअली सोते हुए काटता है रात में, तो ये उसका पैटर्न होता है। अब आपको ओवर्ट बाइट, ओवर्ट बाइट मतलब आपको पता है, दिख रहा है कि ये बाइट है पेशेंट को, तो हिस्ट्री 70% टाइम से ये नॉन वेनमस होगा, ज़रूरी नहीं है कि पॉइजनस स्नेक ने काटा हो। उसमें अगर पेशेंट एसिम्टोमेटिक है, उसको एंजाइटी, पाल्पिटेशंस और डिफरेंट तरह के सिम्टम्स आ सकते हैं, ये आपको केयरफुली ऑब्जर्व करना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि कोई भी ओवर्ट बाइट जो एसिम्टोमेटिक है उसको भी 24 आवर्स के पहले आपको डिस्चार्ज नहीं करना है, आपको एडमिशन देना है हॉस्पिटल में या अपने सेंटर पर रखना है, क्योंकि किसी भी टाइम पे कन्वर्ट हो सकता है न्यूरोटॉक्सिक टाइप में और हाइपोक्सिया हो सकता है पेशेंट को और क्रैश हो सकता है। तो 24 घंटे ऑब्जर्वेशन मैंडेटरी है। नाउ ओवर्ट बाइट में भी दो तरह के हो सकते हैं, एक तो एसिम्टोमेटिक हो गया, अब ड्राई बाइट। ड्राई बाइट यानी बाइट तो है लेकिन कुछ भी वहाँ पे ना स्वेलिंग है और ना कोई पैरास्थीसिया है, ना पेशेंट को कोई इचिंग हो रही है, ना पेशेंट को कोई रेडनेस है, तो ये ड्राई बाइट में आएगा, जो नॉन नॉन वेनमस और venomous dry bite. So now अब जो इम्पोर्टेंट पाथवे है वो है कि सस्पेक्टेड snake bite, आपको पता है ओवर्ट बाइट हो गया और उसके बाद ये पेशेंट सिम्टोमेटिक हो गया। अब सिम्टोमेटिक में चार सिंड्रोम हैं, इसमें आप सिंड्रोम के बेसिस पे डिफाइन कर सकते हैं कि किस तरह के स्नेक ने काटा होगा और उसका आगे कॉम्प्लिकेशंस या मैनेजमेंट कैसा होगा। पहला देखते हैं अपन न्यूरोपैरालिटिक। snake bite के आसपास बहुत मिनिमल सी स्वेलिंग है या स्वेलिंग नहीं है, पेशेंट को और कोई लिम्ब में कोई साइन सिम्टम नहीं है, बट पेशेंट को न्यूरोपैरालिटिक सिम्टम्स आ रहे हैं, तो डेफिनेटली ये कोबरा या क्रेट में से कोई हो। कैसे सिम्टम आएंगे? पहले ये क्रेनियल नर्व्स को इन्वॉल्व करेगा, फिर मोटर नर्व्स को इन्वॉल्व करता है और स्मूथ मसल्स को यूजुअली इतना इन्वॉल्व नहीं करेगा। क्रेनियल नर्व्स के कैसे आएंगे? टोसिस, ड्रूपिंग ऑफ आईलिड्स आने लगेगा, डिप्लोपिया होगा, डबल विजन, बोलने में दिक्कत होने लगेगी, डिसार्थरिया, आवाज़ चेंज हो जाएगी, डिस्फोनिया और डिस्फेजिया, खाने में भी दिक्कत होने लगेगी। इसके बाद आपके हाथ पैरों में पैरालिसिस होगी और फिर जब रेस्पिरेटरी मसल इन्वॉल्व होगी तब ये डिस्निया करने लगेगा। और यही वो पॉइंट है जहाँ पे आपको मैकेनिकल वेंटिलेशन की ज़रूरत है, पेशेंट का एयरवे मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। तो न्यूरोपैरालिटिक कोबरा या क्रेट, कोबरा में थोड़ी स्वेलिंग वुंड के आसपास होती है, क्रेट में वुंड जहाँ फैंग मार्क्स होता है वो एकदम क्लीन होता है, वहाँ ड्राई बाइट जैसे ही लगता है। दूसरा हो गया वेस्कुलोटॉक्सिक। वेस्कुलोटॉक्सिक मतलब कोगुलेशन डिसऑर्डर भी होगा, पेशेंट का कोगुलेशन प्रोफाइल डिरेंज्ड होगा, सब जगह से ब्लीड करेगा। तो ऐसा अगर आपको दिख रहा है तो ये वाइपर कैटेगरी में पेशेंट ब्लीड करेगा, पेशेंट को कोगुलोपैथी डेवलप होगी, शॉक होगा और रेब्डोमाइलिसिस जो हो सकता है उसको अक्यूट इंजरी भी डेवलप हो सकता है। पेशेंट का अगर मसल टॉक्सिक है, मसल टॉक्सिक में यूजली सी स्नेक और वाइपर भी हो सकता है। मसल एक है, बहुत ज़्यादा मसल एक है, मसल स्वेलिंग हो रही और कंपार्टमेंट सिंड्रोम डेवलप कर रहा है। कंपार्टमेंट सिंड्रोम यूजली वाइपर में भी डेवलप कर सकता है, बट प्रेडोमिनेंटली अगर कंपार्टमेंट सिंड्रोम है और मसल स्वेलिंग है, ब्लीडिंग के कोई साइंस नहीं है, तो ये फ्लैट टेल्ड सी स्नेक होता है। वाइपर वाइपर एक और तरह से प्रेजेंट कर सकता है, progressive painful swelling. Progressive painful swelling यानी लोकल नेक्रोसिस हो रही है टिश्यू में, इकाइमोसिस हो रहा है, ब्लिस्टरिंग हो रही है, पेनफुल स्वेलिंग हो रही है, कंपार्टमेंट सिंड्रोम हो रहा है, बट उसमें बाकी कोई साइंस नहीं है, तो ये वाइपर वाइपर है और ये काफ़ी लाइफ थ्रेटनिंग होता है। सो विद दिस, इस एल्गोरिदम के बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हैं कि किस तरह का स्नेक होगा और किस तरह के अपने को प्रॉब्लम होने वाली है। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपने देखा होगा, इंपॉर्टेंट टॉक्स ये है इसकी टॉक्सिन is pre synaptic या पोस्ट सिनेप्टिक। ये इंपॉर्टेंट मैं ये पॉइंट इसलिए है कि जो न्यूरोपैरालिटिक, ये न्यूरोपैरालिटिक टॉक्सिन्स होती है, ये प्री सिनेप्टिक टर्मिनल्स पे एक्ट कर रही है कि पोस्ट सिनेप्टिक टर्मिनल्स पे एक्ट करती है, इसका मैनेजमेंट में रोल है। जो प्री सिनेप्टिक पॉइजन होता है वो आपका asv से या नियोस्टिग्मिन से रिस्पॉन्ड नहीं करता। जो पोस्ट सिनेप्टिक टॉक्सिन होता है वो आपका asv, anti snake venom और नियोस्टिग्मिन से रिस्पॉन्ड करता है। आगे जब मैनेजमेंट पार्ट देखेंगे तो इसका इंपॉर्टेंस उसमें आएगा। तो ये एल्गोरिदम थोड़ी एकदम क्विक रिवीजन के लिए। अनआइडेंटिफाइड snake bite, न्यूरोटॉक्सिक है, लोकल स्वेलिंग है, कोबरा। कोई लोकल स्वेलिंग नहीं है, पेशेंट फ्लोर पे था, सुबह पेन के साथ हुआ, क्रेट। हेमेटोटॉक्सिक है, हिम, खाली हेमेटोटॉक्सिक है, ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, रसल वाइपर। हेमेटोटॉक्सिक रेब्डोमायोलाइसिस के साथ प्लस रीनल फेलियर प्रेजेंट कर रहा है, रसल वाइपर। हेमेटोटॉक्सिक है, न्यूरोटॉक्सिक भी है, रीनल फेलियर भी है, रेब्डोमायोलाइसिस ब्राउन यूरिन, रसल वाइपर। सो आपने देखा वाइपर इज वेरी डेंजरस और लो खाली लोकल स्वेलिंग है को तो हो सकता है ये नॉन वेनमस snake bite है या ड्राई बाइट। ड्राई बाइट उसको कहते हैं कि वेनमस स्नेक ने बाइट किया पर पॉइजन पॉइजन नहीं हुई। तो जब भी आपके पास snake bite का पेशेंट आए तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको पूछ लेने चाहिए या हिस्ट्री में नोट कर लेने चाहिए। When and where the bite occurred, कब हुआ था, स्नेक का डिस्क्रिप्शन अगर मिल पाए तो अच्छा, नहीं मिल पाए तो आपको हिस्ट्री से या उसके क्लिनिकल साइन से निकालना है। How the bite occurred and whether there was more than one bite, ये इंपॉर्टेंट है। कई बार अपन एक ही बाइट पे ध्यान देते हैं और एक आध और जगह काटा होता है जो बाद में आ, आ, समझ में आता है। Any signs and symptoms on timing of onset, कुछ भी सटल सा साइन snake bite के पेशेंट में कि आँख बंद होने में प्रॉब्लम, आवाज़ में चेंज या दिखने में कोई दिक्कत, कोई सा भी सटल साइन और कितनी टाइम से डेवलप हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट है।
एक बहुत जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कई बार फर्स्ट एड लेके पेशेंट आपके पास आता है, हो सकता है उसको वहाँ anti snake venom मिल चुका हो फर्स्ट एड में और हमने हिस्ट्री में नहीं लिया उसे और हमने अपनी तरफ से पूरी डोज दी तो वो डबल डोज हो जाती है या मोर देन रिक्वायर्ड डोज हो जाती है, जिसके फिर साइड इफेक्ट भी होते हैं। तो समझ नहीं आता कि एनाफाइलेक्टिक या दूसरी रिएक्शंस वेनम के कारण हो रही है या asv के कारण होती है। तो जब भी हिस्ट्री लें तो फर्स्ट एड में जहाँ मिला है वहाँ पे स्नेक वेनम दिया है कि नहीं दिया है, दिया है तो कितना दिया है, ये रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी है। पेशेंट ने इथेनॉल लिया है या कोई सी ड्रग के इफेक्ट में है, इंपॉर्टेंट है कि आपके central signs and symptoms vary कर सकते हैं कि इसके कारण है या snake bite के कारण है। कुछ ड्रग हिस्ट्री इंपॉर्टेंट है जैसे बीटा ब्लॉकर्स, एंटीकोगुलेंट्स, जिससे आपके जो वाइटल्स हैं वो डिफ़र करेंगे। और दूसरा, पहले भी कभी पेशेंट को स्नेक वेनम लगा है कि नहीं लगा, क्योंकि हो सकता है पेशेंट पहली बार सेंसिटाइज हो गया हो तो इस बार हम asv देंगे तो उसमें हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस आने की पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा हो। तो दो तरह से अपन मैनेजमेंट डिफाइन करते हैं snake bite का। एक तो फर्स्ट एड मैनेजमेंट जो प्राइमरी रूरल एरिया में जहाँ पे मिलता वहाँ पे दे पाते हैं या आप घर पे दे पाते हैं या लोकल पीएचसी में दे पाते हैं, और दूसरा टर्शियरी केयर सेंटर पे जब पेशेंट पहुँचता है या प्रॉपर जहाँ पे asv अवेलेबल है वहाँ पहुँच जाता है या जहाँ पे ICU फैसिलिटीज़ अवेलेबल है। तो जो फर्स्ट एड जो देते हैं उसके उसके टारगेट्स क्या हैं? पहला कि हमको स्प्रेड ऑफ वेनम रिड्यूस करना है। जहाँ पे काटा है स्नेक ने वहाँ से वेनम एब्जॉर्प्शन उसका कम हो जाए, वहाँ से वो सिस्टमिक सर्कुलेशन में स्प्रेड कम हो, ये टारगेट होना चाहिए। दूसरा, स्टेबलाइज करना पेशेंट, स्पेसिफिकली एयरवे। अगर पेशेंट को मस्कुलर पैरालिसिस या न्यूरोमस्कुलर पैरालिसिस डेवलप हो रही है तो एयरवे सिक्योर करना बहुत ज़रूरी है। आप इंट्यूबेशन करके कर सकते हैं या फिर खाली एम्बू से भी काम हो जाएगा, और जितनी जल्दी हो सके अप्रोप्रिएट मेडिकल सेंटर में ट्रांसफ़र करना। तो प्रिंसिपल्स ऑफ फर्स्ट एड हमने देखा कि इन तीन पैरामीटर्स पे अपन काम करेंगे। तो कैसे, ये देखिए। पहला, check the history of snake bite, look for evidence of bite. हमने कहा फैंग मार्क देख लीजिए कि आप कंफर्म कर लीजिए कि snake bite है। दूसरा, रीअश्योर द पेशेंट कि 70% of the snake bites are non venomous, क्योंकि कई बार उसके साइंस ऑफ सिम्टम एप्रीहेंशन के कारण ही डेवलप हो जाते हैं, वो पैनिक हो जाता है patient. Very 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 important, do not attempt to kill और कैच और आइडेंटिफाई द स्नेक. बिल्कुल भी इसकी कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कई बार किल्ड snake bite में भी है ना बाइट रिफ्लेक्स प्रेजेंट होता है और वो रिफ्लेक्स में काट सकता है। तो आजकल तो टेक्नोलॉजी वाला ज़माना है, तो digital photo taken at a safe distance में भी यूजफुल। दूसरे, आपने फ़ोटो खींच लिया कि इस, इस तरह का सांप था, अगर पॉसिबल हो तो है, बट इंपॉर्टेंट है कि स्नेक को किल, कैच या आइडेंटिफाई करने की ज़्यादा कोशिश ना करें। कोई हमको पता है कि अब snake bite आ गया तो वो एरिया स्वेल होगा, वहाँ स्वेलिंग डेवलप होगी, तो आप remove anything tight from the bitten wound. Jewellery निकाल दीजिए उसकी, रिंग्स, एंकलेट्स, ब्रेसलेट, फुटवेयर, ये सब हटा दीजिए, जिससे कि स्वेलिंग होगी तो वो सर्कुलेशन हैम्पर ना करे। क्लोथिंग अगर वो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहा है तो आप उसको रहने दे सकते हैं। पांचवा, इमोबिलाइज द पर्सन कंप्लीटली। हमारा जो हमने पहले देखा था कि reducing the spread of venom, तो स्प्रेड ऑफ वेनम रिड्यूस करने के लिए वहाँ पे अगर मसल कॉन्ट्रैक्शन होगा, वहाँ पे अगर हम उसको ज़्यादा मूवमेंट करेंगे, वहाँ पे ज़्यादा छेड़खानी करेंगे वुंड के आसपास, तो वो सारी चीज़ें वो सारी चीज़ें जो हैं वेनम को एब्जॉर्प्शन बढ़ाएगा। इसलिए जैसे कोई एक पेशेंट को बाइट माना किया, snake bite, तो आप मान लें कि फ्रैक्चर ही है, जैसे फ्रैक्चर में अपन फिक्स कर देते हैं वैसे ही फिक्स करना है। So immobilize the patient completely, splint the limb in a functional position. किस तरह से करेंगे वो अपन देखते हैं। इस तरह से फंक्शनल पोजीशन में, मतलब ये एल्बो है कि कोई भी चीज़ मिल सकती है आपको, स्केल मिलेगी, कोई भी रॉड मिले, पेपर मिल जाए, न्यूज़पेपर जैसे कि padded piece of wound, tree branch, roll newspaper, sleeping bag, किसी भी चीज़ से हमको स्टेबलाइज करना है। एक जॉइंट बीच में आप रखेंगे और जॉइंट के दोनों तरफ आप अगर उसे टाई करेंगे तो इमोबिलाइज हो जाएगा। Transport the patient to nearest medical facility as soon as possible. आप टोल फ्री नंबर 108 पे भी डायल कर सकते हैं, एम्बुलेंस अवेलेबल है, या अपोलो का जो एम्बुलेंस नंबर है 1066 उस पर भी बोल सकते हैं। मोटर बाइक या मोटरसाइकिल पे भेज सकते हैं। इंपॉर्टेंट है कि मोटर बाइक पे third person must sit behind the patient. कई बार वो लेके जाते हैं पर पीछे पैरालिटिक डेवलप हो रहा हो तो गिर सकता है, इसलिए ये पेशेंट जैसे बीच में है, दो लोगों के बीच में इसको कैरी करके जा सकते हैं। रूरल एरिया में अगर एम्बुलेंस आने में टाइम लग रहा है। Do not allow the victim to walk. Patient को पैर में अगर स्पेसिफिकली चोट लगी, snake bite है, तो उसे चलने को एनकरेज नहीं करना है कि खुद से आए, उसको बिल्कुल ऐसा कि फ्रैक्चर हो गया है वैसे ही इमोबिलाइज कर देना, ताकि वो अगर वो वॉक करेगा, वॉक करने में फिर मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी, फिर वहाँ ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा और ये वेनम का एब्जॉर्प्शन बढ़ाएगा। कुछ नहीं छेड़ना है वुंड को। Do not wash the wound, interfere with the bite wound, उसमें इंसीजन, सक्शन, टैटूइंग, कुछ भी क्लीनिंग नहीं करना है। ये सारा का सारा वहाँ इन्फेक्शन क्रिएट कर सकता है और इंक्रीज करा सकता है एब्जॉर्प्शन को, वेनम को। इसलिए leave the wound as it is. अगर वहाँ ब्लिस्टर डेवलप हो रहे हैं तो भी उसको अनडिस्टर्ब ही रखने देना है। नोजिया वोमिटिंग पेशेंट को डेवलप होता है, इसलिए नील बाय माउथ रखना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको एक पैरासीटामोल दे सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा पेन हो रहा हो तो, बाकी कुछ भी नहीं देना है। कोई भी ड्रग्स जो चल रही हैं वो सारी रोक देनी है उस पेशेंट की। वोमिटिंग होकर हो सकती है, तो इसलिए अगर आप गाड़ी से भेज रहे हैं या एम्बुलेंस में जा रहा है या अपने प्राइवेट व्हीकल में जा रहे हैं तो लेफ्ट लेटरल साइड में लेफ्ट तरफ करवट दिला के उसके लाएं, ताकि वोमिट हो तो भी वो एयर में, मुंह में ना फंसे या विंड पाइप को चोक ना करे।
पूरे ट्रांसपोर्ट में एयरवे और ब्रीदिंग अपने को उसकी मेजर करना है कि सांस लेने में दिक्कत तो नहीं हो रही है। पॉसिबल हो तो जिस जगह आप जा रहे हैं वहाँ से डॉक्टर से बात करें, उसके साइंस एंड सिम्टम्स बताएं, तो उनको वहाँ पे तैयारी करने में आसानी होगी। कुछ डूज एंड डोंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो कई लोग फिल्मों में देख के सीख जाते हैं। तो इंसीजन एंड ओरल सक्शन, ये देखा होगा अपना हीरो हीरोइन के सीन में हीरो ने ओरल सक किया और दिक्कत हुआ। तो टेक्निकली इस पर ट्रायल्स भी हो चुके हैं, इस पर देखा गया मैकेनिकल डिवाइस, सक्शन डिवाइसेस से उनने सक करके देखा। इसमें जो ट्रायल्स में निकल के आया कि हार्डली टू परसेंट का चेंज आता है पॉइजन पे, बट आप जब सक्शन करते हैं या डिवाइस से सिरिंज से सक्शन करते हैं, उस उस वजह से जो इंजरी होती है लोकल टिश्यूज़ की, उसके कारण वेनम और ज़्यादा एब्जॉर्ब हो जाती है और इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है। तो वी डोंट, ये सब नहीं करना है। सर्जरी, इलेक्ट्रिकल शॉक थेरेपी, ये भी नहीं करना है। Traditional first aid methods, black stone और अल्टरनेटिव थेरेपी, कितना रोल है पता नहीं है, तो इसमें टाइम वेस्ट ना करें, इसमें टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करें। और ASV लोकल इंजेक्ट नहीं करनी है। कई लोग रेबीज़ की तरह उसको लोकल इंजेक्ट कर देते हैं, ऐसा नहीं है, हमने देखे हैं केसेस, इसलिए वो ASV IV जाती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैंने जैसे पहले ही बताया कि आपको वूंड को या लिम्ब को इमोबिलाइज करना है, उसको टॉर्निकेट से टाई नहीं करना है। टॉर्निकेट से टाई करने में क्या होगा कि ब्लड सर्कुलेशन उस पैर का या उस लिम्ब का हैम्पर होता है, जिससे वहाँ गैंग्रीन डेवलप होने की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाती है, टिश्यू नेक्रोसिस बढ़ जाती है। हमको सिर्फ इमोबिलाइज करना है ताकि वहाँ से वूंड साइड से स्नेक वेनम का एब्जॉर्प्शन कम हो जाए। कई बार स्नेक अटैच रह जाता है, स्टिक कर सकता है, तो किसी टूल से उसको अवॉइड कर दें। सी स्नेक्स अगर काटते हैं तो पेशेंट को थोड़ा ड्राई लैंड पे ले आए। So these are dos and don'ts. अब पेशेंट आपका टर्शियरी केयर सेंटर में पहुंच गया है या आप वहां तक ले जा रहे हैं, तो सबसे इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है डोंट पैनिक. बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। snake bite अगर प्रॉपरली आप ट्रीट करेंगे तो 99.99 पेशेंट्स को आप बचा सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल कि पेशेंट को सिम्टम हो चाहे नहीं हो, अगर वो ड्राई बाइट है, कोई उसमें साइन सिम्टम नहीं है, पेशेंट कंफर्टेबल है, तो भी डिस्चार्ज नहीं करना है पेशेंट को within twenty four hours. twenty four hours observation mandatory है। किसी भी पॉइंट पे पेशेंट को न्यूरोटॉक्सिसिटी डेवलप हो सकती है। अब पेशेंट को सिम्टम डेवलप हो रहे हैं और उसका मैनेजमेंट करना है, तो टू की प्रिंसिपल है। अगर ये स्लाइड ये स्लाइड आपके दिमाग में रह गई, ये सेक्शन जो है, ये पॉइंट आपके दिमाग में रह गए, तो कोई भी snake bite का पेशेंट आपके पास से बगैर ठीक हुए नहीं जाएगा। Management of respiratory depression and shock बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो रहा है तो उसे वेंटिलेट करना है टाइमली, और शॉक है तो आप फ्लूइड, ब्लड प्रोडक्ट्स इससे मैनेज करें, followed by antivenom. Antivenom is the specific therapy. ये दो चीज़ें आपने कर ली तो most of the patients recover.
सो न्यूरोपैरालिटिक पेशेंट्स में जो पैरालिसिस के साथ, टेकिपनिया के साथ, ब्रेडिपनिया, पैराडॉक्सिकल रेस्पिरेशन और सेंट्रल और पेरिफेरल नर्व्स पैरालिसिस के साथ प्रेजेंट कर सक कर रहे हैं, उनका आपको एयरवे सिक्योर करना है। और जो वेस्कुलोटॉक्सिक पेशेंट्स हैं, ब्लीडिंग फॉर मल्टीपल साइट्स के साथ प्रेजेंट कर रहे हैं, लोकल रीनल फेलियर के साथ प्रेजेंट कर रहे हैं, उनका शॉक कर, शॉक ट्रीट करना है फ्लूइड से, ब्लड प्रोडक्ट से, या फिर लगे तो डायलिसिस से भी कर सकते हैं। मैकेनिकल वेंटिलेशन फिर स्ट्रेस दे रहे हैं हम, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एक पेशेंट है रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस और bulbar paralysis, intubate the patient. आपको बताएगा आंखों में बंद करने में दिक्कत आ रही है, बोलने में आवाज़ चेंज हो गई है, खाने में प्रॉब्लम आने लगी है, हाथ पैर उठाने में दिक्कत आ रही है, तो अगर आप उसे वेंटिलेट नहीं कर सकते तो भी आप जस्ट एम्बू करते रहें। इससे हाइपोक्सिया प्रिवेंट होएगा, क्योंकि हाइपोक्सिया जो है लेट फाइंडिंग है, शुरू में पी सी ओ टू रिटेन कर पाता है, और अगर आपने ऐसा नहीं करा तो पेशेंट कार्डियक अरेस्ट में जा सकता है। फिर अपन ने रिवाइव भी कर लिया, एक बार पेशेंट हाइपोक्सिक हो गया तो इट्स ऑफ नो यूज। ये ट्रांसपोर्ट में भी हेल्प करता है। So very very important, very very important, जो कि बिल्कुल भी मिस नहीं होना चाहिए। अब अपन बात करें तो anti snake venom की। Anti snake venom is the only specific treatment. Counter करने के लिए स्नेक वेनम को anti snake venom ही हमारे पास अवेलेबल है। It should be given as soon as possible. ये सिस्टमिक में जो इफेक्ट्स हैं वो रिवर्स कर देता है, अगर कई बार कुछ दिनों के बाद दिया जाए तो भी, या कुछ इफेक्ट्स जो वीक्स तक परसिस्ट कर रहा है तब भी, but as soon as possible इसे देना चाहिए। डोज कितना देना है ये डिपेंड करता है कि किस तरह का snake bite था, और ये सिर्फ फ्री सर्कुलेटिंग स्नेक वेनम को न्यूट्रलाइज करता है। जब भी इंडिकेटेड हो, कब इंडिकेटेड होगा ASV? Any sign and symptom of envenomation मिले, चाहे वो आपको उसका लैब में डाटा अवेलेबल हो कि नहीं हो, आपके पास पेशेंट आया, उसको न्यूरोपैरालिटिक सिम्टम आ रहे हैं, या वुंड के पास स्वेलिंग बहुत तेज़ी से इंक्रीज हो रही है, टिश्यू नेक्रोज हो रही है, इकाइमोसिस हो रही है, don't wait for any, do not wait for any test report, you just give the full dose. Full dose मतलब आइदर टेन, ट्वेंटी और थर्टी। आप ये पाँच, पाँच वायल देना है, छः वायल देना है, आठ वायल देना है, ऐसा नहीं। आइदर टेन देंगे, टेन के बाद फिर टेन देंगे, नहीं होगा तो फिर टेन और रिपीट कर सकते हैं। तो साथ में आप क्लिनिकल हिस्ट्री लेते रहें, आप बेसिक पैरामीटर्स भेज दें। But there is, there are no absolute contraindication to S. ASV देने का कोई एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है किसी पेशेंट में देने का। रूटीनली ड्राई बाइट में अपन नहीं देना चाहिए जिसमें कोई साइन सिम्टम नहीं आ रहे हैं। क्यों? उसके दो कारण हैं कि asv के भी खुद साइड इफेक्ट हैं, एनाफाइलेक्सिस और रिएक्शनरी साइड इफेक्ट हैं, वो नहीं होंगे। दूसरा asv का स्टॉक भी कम रहता है तो वो वेस्ट नहीं होगा। बट अगर कोई भी साइन एंड सिम्टम डेवलप होता है पेशेंट को तो आपको asv देना ही देना है और वो फुल डोज में देना है।
डोज कितना देंगे? अगर न्यूरोपैरालिटिक स्नेक है, बाइट है तो टेन वायल्स आप तुरंत दे दो उसको। कैसे देंगे आप उसको? टेन वायल्स को ए, एक वायल को टेन एम एल में डाइल्यूट करेंगे, ऐसे टेन वायल्स फाइव हंड्रेड या five hundred M L N S में डाल के ओवर सिक्सटी मिनट्स इन्फ्यूजन में देंगे। अगर एक घंटे में या दो एक आध घंटे में न्यूरोपैरालिटिक snake bites में कोई अफेक्ट नहीं आता है तो सेकेंड डोज आप उसके बाद रिपीट कर सकते हैं एक घंटे के बाद। जो वेस्कुलोटॉक्सिक snake bites हैं उनमें टेन वाइल्स स्टैट में दीजिए सिक्सटी मिनट्स में, फिर second dose of ten vials after two three hours देखिए ब्लीडिंग में अंतर आ रहा है या कुछ अफेक्ट आ रहा है। अगर नहीं है तो छः घंटे बाद फिर छः वायल दे सकते हैं, सेकंड डोज के बाद छः वायल। तो टोटल थर्टी वायल्स आप वेस्कुलोटॉक्सिक snake bites में दे सकते हैं। न्यूरोपैरालिटिक में ट्वेंटी वायल से यूजली काम हो जाता है। कैसे बनाना है? एक वायल एक, एक वायल टेन एम एल में डाइल्यूट करके ऐसे टेन वायल्स हंड्रेड एम एल में बन जाएंगे, उसे five hundred M L N S में डाल के ओवर वन आवर इन्फ्यूजन से देना है। कभी भी I am route से नहीं देना है और कभी भी लोकली इंजेक्ट नहीं करना है। Maximum dose is thirty vials. Pregnant patient अगर आ जाए तो सेम एग्जैक्टली सेम है, एग्जैक्टली सेम है, सेम डोज देंगे और सेम ट्रीटमेंट रहेगा। बच्चों में एग्जैक्टली द सेम, कोई पीडियाट्रिक डोज नहीं होती इसमें। पीडियाट्रिक डोज क्यों नहीं होती? क्योंकि वेनम तो उतना ही दिया है, बच्चे का सरफेस एरिया कम है, तो स्नेक ने तो अपना पॉइजन उतना ही क्वांटिटी में दिया है, सो न्यूट्रलाइज करने के लिए अपने को स्नेक वेनम उतनी ही लगेगी। तो बच्चों में भी सेम अपने को देना है, बस जो आपको फ्लूइड देना होता है वो कम कर देना होता है। Two hundred M L, hundred two hundred M L में उसे इन्फ्यूज़ कर देना होता है ऊपर sixty minutes. Sensitivity testing A S V की ज़रूरी नहीं है, और बट विदाउट टेस्टिंग भी पेशेंट को asv से mild to life threatening anaphylaxis reactions हो सकती हैं। तो अगर कभी ऐसी asv की रिएक्शन डेवलप होती है तो आप उसको स्टॉप करें टेम्परली, ऑक्सीजन दें, नॉर्मल सलाइन फ्लश दें, एपिनेफ्रिन एड्रेनलिन का इंजेक्शन सबक्यूट दे सकते हैं, हाइड्रोकॉर्टिसोन दे सकते हैं। बट ये सब के बाद जैसे ही पेशेंट सेटल होता है you have to restart, restart करना है, स्लोली देना है और अपनी डोज पूरी कंप्लीट करनी है। You have to complete the full dose. Lab investigation को इसी आप मत की मदद कर सकता है। रूटीन तो आप सीबीसी, रीनल लिवर फंक्शंस कराते हैं। एबीजी आपकी मदद कर सकता है कि पेशेंट को आपको डाउट है कि न्यूरोटॉक्स पैरालिसिस डेवलप हो रही है, एबीजी कराएंगे में तो आपको हाइपोक्सिया से पहले उसमें पीसीओ टू बढ़ा हुआ दिखने लगेगा। टोटल सीपीके आपको इसलिए ज़रूरी है, रेब्डोमाइलिसिस में वो बढ़ने लगे, फाइव थाउजेंड से अगर आपका ज़्यादा बड़ा आता है टोटल सीपीके तो you have to maintain the urine output target more than hundred two hundred M L per hour, इतना फ्लूइड देना है आपको। पी टी I N R आपका coagulation disorder, D I C, P P I N R, A P T T आपको हेल्प करेगा डी आई सी पिक करने में। और urine routine, urine routine microscopy में अगर मायोग्लोबिन पिक कर सकते हैं तो वो भी यूजली ब्राउन कलर से समझ में आ जाता है, यूरिन आर एम की ज़रूरत उतनी नहीं पड़ती।
Supportive care, antibiotics, steroids, allergic reaction के लिए एफएफपी फ्लश ब्लड अगर ब्लीडिंग स्टॉप नहीं हो रही है, prevention, treatment of hypertension, specific treatment complication का जैसे रीनल फेलियर के लिए डायलिसिस कर रहे हैं, रेब्डोमायोलिसिस के लिए फ्लूइड दे रहे हैं, कंपार्टमेंट सिंड्रोम हो रहा है तो फेसिक्टोमी कर रहे हैं। हमने शुरू में बात करी थी कि प्री सिनेप्टिक और पोस्ट सिनेप्टिक पैरालिसिस, तो जिनमें पोस्ट सिनेप्टिक पैरालिसिस होती है asv के साथ न्यूस्टिग्मिन आप देंगे तो ये एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर पे एंटीकोलिनेस्टरेज है बेसिकली, ये ये एसिटाइलकोलिन की क्वांटिटी बढ़ा देगा और इससे जो एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर पे एसिटाइलकोलिन एक्ट कर सकता है और पैरालिसिस रिवर्स हो सकती है। प्री सिनेप्टिक पे एक्ट नहीं करेगा, बट asv के साथ ये आपकी मदद कर सकता है न्यूरो पैरालिसिस को इम्प्रूव कराने में। तो अगर हम समरी करें इसमें तो snake bite may be by non venomous snake और ड्राई बाइट, तो नॉट सारे snake bites में ज़रूरत नहीं होती asv के, पेशेंट को रीअश्योर करना बहुत ज़रूरी है। ASV is the mainstay of the treatment in snake bite. Initiated earliest, अगर आपको जरा सा भी डाउट है तो इसे अर्लीस्ट, कोई भी साइन सिम्टम आपको पॉइजन का, पॉइजनिंग का दिख रहा है तो आप अर्लीस्ट चालू करें। Respiratory failure can be because of different reasons, neurotoxicity, shock, sepsis, किसी भी तरह से हो सकता है, but mechanical ventilation is the mainstay of treatment. या फिर आप उसे एम्बू या बाईपेप से भी सपोर्ट कर सकते हैं। Good glycemic control as usual हर सेप्सिस या हर पॉइजनिंग में आपको मदद करेगा। वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए रेड में लिखा है मैंने, continuous monitoring of the patient is the key to success, at least 24 hours even in dry bite. Patient को किसी भी जगह टाइम पे न्यूरोपैरालिसिस डेवलप हो सकती है। बेड साइड फिजिशियन का जजमेंट हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। लेबॉरेटरी इन्वेस्टिगेशंस बहुत ज़्यादा मदद नहीं कर पाते हैं, क्लिनिकल ही आप बहुत आराम से मैनेज कर सकते हैं। snake bite जैसे कि स्ट्रोक, ACS है, वैसी एक इमरजेंसी है जिसे, जिसमें टाइम इज़ लाइफ. अगर टाइमली ट्रीट हो जाए तो no patient of snake bite should die. This is very important. ये आपको भी मैसेज जाना चाहिए और आप जिन्हें ये भेज रहे हैं या जिन्हें समझा रहे हैं उन्हें भी ये बहुत ज़रूरी है कि snake bite के पेशेंट्स को टाइमली ट्रीट करें तो वो अच्छे से ट्रीट होते हैं। जो मेजॉरिटी ऑफ द डेथ्स होती हैं जो हमने शुरू में डिस्कस करी थी, वो तंत्र मंत्र फेक रेमेडीज़ के चक्कर में जो वेस्ट ऑफ टाइम है, वेस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट टाइम, जब वो वेनम को हम asv से न्यूट्रलाइज कर सकते हैं, जब तक वो स्प्रेड हो जाता है, and that's responsible for most of the deaths. तो दिस वॉज इन शॉर्ट, ये बहुत संक्षिप्त में था snake bite के बारे में। कोई भी डाउट हो आपको, इसमें कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, विल ट्राई टू रिप्लाई. हम कोशिश करेंगे उसका जवाब देने के लिए। और कोशिश करें इसके लिए, इस स्पेसिफिक वीडियो के लिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास फॉरवर्ड करें, ताकि जो भी ये देख रहे हैं वो snake bite से घबराएं नहीं और उसे प्राइमरी फर्स्ट एड देने में और रिफ़र करने में और टर्शरी केयर सेंटर पे भी मैनेज करने में हमें हेल्प हो और हम अधिक से अधिक मरीजों को बचा पाएँ। थैंक यू. regularcrisis को सब्सक्राइब करें, ऐसे और वीडियोस आते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। Stay home, stay home and stay safe.